स्वागत है आप सभी का most important Lucent GK series में। आप भारत में किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो रेलवे हो, एसएससी हो या किसी भी स्टेट लेवल के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, तो ये प्रश्न आपके आगामी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होने वाला है, क्योंकि सभी प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्नों का संग्रह है। तो पहला प्रश्न देखते हैं, भारत का रेडियो खगोल विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? त्रिवेंद्रम, उदगमंडलम, थुम्बा या ट्रॉम्बे? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी उदगमंडलम में स्थित है। और ये उदगमंडलम कहाँ है? तो यह नीलगिरी की पहाड़ियों पे है और नीलगिरी की पहाड़ियों की बात करें तो ये तमिलनाडु में स्थित है। तो आपको याद रखना है, भारत का रेडियो खगोल विज्ञान केंद्र कहाँ है? उदगमंडलम तमिलनाडु में स्थित है। भारत में राष्ट्रपति शासन, राज्य सरकार का निलंबन और एक राज्य में प्रत्यक्ष केंद्र सरकार का शासन लागू करना किसके तहत होता है? अनुच्छेद 356, 360, 352 या 350। कहने का मतलब है कि भारत में राष्ट्रपति शासन जो किसी राज्य में लगाया जाता है तो वह किस अनुच्छेद से लगाया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा अनुच्छेद 356 भारत में राष्ट्रपति शासन से संबंधित है। और सबसे पहले कहाँ लगाया गया था भारत में, ये भी पूछा गया प्रश्न है, तो पंजाब में लगाया गया था। कब लगाया गया था? 1951 में पंजाब में राष्ट्रपति शासन लगाया गया था अनुच्छेद 351 से। तो ये सभी पॉइंट आपको याद रखने हैं और कोशिश करना है कि ये सारा का सारा पॉइंट आपको अभी के अभी याद हो जाए और बाद में जब आप रिवीजन कीजिएगा तो ये आपके दिमाग में अच्छी तरह से बैठ भी जाएगा। उस अंतर्राष्ट्रीय स्वतंत्र एजेंसी का नाम बताइए जिसकी प्रमुख गतिविधियों में सभी खेलों में सभी देश के वैज्ञानिक अनुसंधान, शिक्षा, विकास, एंटी डोपिंग क्षमता और कोड की निगरानी शामिल है। यानी एंटी डोपिंग एजेंसी का नाम पूछा जा रहा है और यहाँ जो आपको ऑप्शन दिख रहे होंगे वो काफ़ी कंफ्यूजिंग है। देखिए, डोपिंग के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय निकाय, विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी, साफ खेलो, खेल नैतिकता, तो कंफ्यूजिंग ऑप्शन है, लेकिन इसका सही जवाब आपको याद रखना है विश्व एंटी डोपिंग रोधी एजेंसी। अभी हाल ही में जो एसएससी का एग्जाम हुआ था वहाँ पे ये प्रश्न पूछा गया था, तो ये आपको याद रखना है, विश्व डोपिंग डोपिंग रोधी एजेंसी है। और ये जो है आपका इंटरनेशनल सोसाइटी जो है, जो ओलंपिक का और कनाडा में बेस्ड ये सोसाइटी है, उसके द्वारा बनाई गई ये एजेंसी है। अधिकांश का निर्माण नदियों और समुद्री लहरों द्वारा जमा रेत और मिट्टी से होता है। किनका निर्माण होता है? काफ़ी आसान प्रश्न आपने पढ़ा होगा, तो वो है जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी का निर्माण नदियों और समुद्री लहरों द्वारा जमा रेत से होता है। और आपको ये चीज़ एक और याद रखना है कि इसको इंग्लिश में एलुवियम बोलते हैं। तो आपका ऑप्शन में एलुवियम हो या फिर जलोढ़ मिट्टी हो, तो आपको जो भी ऑप्शन दिखे वहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो एलुवियम पूछे या जलोढ़ मिट्टी पूछे, उनका निर्माण समुद्री लहरों या नदियों द्वारा होता है। भारतीय रुपये की विनिमय दर के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है?
मुख्य रूप से इसकी कीमत अमेरिकी डॉलर के संदर्भ में है, ये बिल्कुल सत्य है। यूएस डॉलर के संदर्भ में हम देखते हैं कि रुपये की कीमत क्या है। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा तय किया जाता है, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा प्रकाशित किया जाता है, ये भी सही है कि इसे भारतीय रिजर्व बैंक प्रकाशित करती है और यह बाजार की ताकतों द्वारा तय किया जाता है, बिल्कुल सही है। किसी देश की अर्थव्यवस्था क्या है, अब बाजार में उस देश की अर्थव्यवस्था का मूल्यांकन के आधार पर यह तय किया जाता है। लेकिन यहाँ पे जो है कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा तय किया जाता है, ये गलत हो जाता है। ये रिजर्व बैंक द्वारा नहीं बल्कि बाजार की शक्तियों द्वारा तय किया जाता है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। 185 ईसा पूर्व में बृहदत्त की हत्या के साथ मौर्य साम्राज्य का अंत हो गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछा गया प्रश्न है, यहाँ तक कि आईएएस में और यूपीएससी के पेपर में भी पूछा गया प्रश्न है। देखिए, तो बृहदत्त की हत्या के साथ मौर्य साम्राज्य का अंत हो गया था। पूछा जा रहा है कि किसने बृहदत्त की हत्या की थी, पुलकेशन दो, हर्षवर्धन, महेंद्रवर्मन या पुष्यमित्र शुंग। तो आपको थोड़ा बता दूं कि जो मौर्य साम्राज्य था, मौर्य साम्राज्य के संस्थापक कौन थे, तो चंद्रगुप्त मौर्य थे। चंद्रगुप्त मौर्य, ये भी आपको याद रखना है क्योंकि पूछा जाता है। अच्छा, स्थापना कब हुई थी? 322 बीसी, 322 बीसी में चंद्रगुप्त ने मौर्य गुप्त साम्राज्य की स्थापना की थी। उसके बाद बिंदुसार आता है और उसके बाद अशोक आता है। और इसी क्रम में जो मौर्य वंश का सबसे आखिरी शासक था उसका नाम था बृहदत्त, ठीक है। और बृहदत्त का ही दरबारी था पुष्यमित्र शुंग। ये जो आप देख रहे हैं पुष्यमित्र शुंग, इस ये बृहदत्त का ही दरबारी था और इसने ही बृहदत्त की हत्या की और हत्या के बाद मगध में जो है शुंग वंश की स्थापना की। तो एक साथ कितने प्रश्न आपके हो गए, ये सभी आपको ध्यान में रखना है। मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, फिर अशोक होते हैं। बृहदत्त आखिरी सम्राट है जिसकी हत्या करता है पुष्यमित्र शुंग और मगध में जो है शुंग बस्ती वंश की स्थापना करता है। तो ये सभी आपको याद रखना है। अशोक का क्या होता है कि कलिंग युद्ध के बाद वो बौद्ध धर्म ले लेते हैं और उसके बाद ही मौर्य वंश का जो है शासन सत्ता बोल लीजिए कम होने लगता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारतीय संवैधानिक आयोग को किसके रूप में भी जाना जाता है? यहाँ संवैधानिक नहीं है, संवैधानिक है, आपको ध्यान देना। क्रिप्स मिशन, संविधान सभा, साइमन कमीशन या तरंग आयोग। तो इसका सही जवाब होगा साइमन कमीशन। संवैधानिक आयोग को साइमन कमीशन के रूप में जाना जाता है। सर जॉन साइमन जो थे, जॉन साइमन इसके जो थे चेयरमैन थे और इन्हीं के नाम पे साइमन कमीशन का नाम रखा गया और ये भारत में 1928 में आता है। अगर आपको वीडियो का एक्सप्लेनेशन अच्छा लग रहा है, वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको शेयर जरूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके।
मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हर प्रश्न को एक्सप्लेन कर दूँ, फिर भी अगर आपके पास और कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके वो डाउट पूछ सकते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में अभी तक राष्ट्रपति शासन नहीं लगाया गया है? लगने के बारे में तो हमने कई बार पढ़ा था, लेकिन कहाँ नहीं लगा है? तेलंगाना और छत्तीसगढ़, इन दोनों ही राज्यों में राष्ट्रपति शासन अभी तक नहीं लगा है। तेलंगाना तो नया निर्मित राज्य है और इसलिए सही जवाब का हो जाएगा डी, यानी दोनों ऑप्शन ए और बी में अभी तक राष्ट्रपति शासन नहीं लगा है। अनुच्छेद 356 के बारे में अभी आपने पढ़ा ही था, जिसके अनुसार राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? तो सार्क का सदस्य नहीं है, उसके लिए पहले हम लोग जान लेते हैं कि कौन-कौन सा देश सार्क का सदस्य है। तो सार्क का मतलब क्या है पहले ये समझना होगा। देखिए, South Asian Association of Regional Cooperation, ये है साउथ, तो नाम से ही पता चल रहा है साउथ एशियन देश है। तो इसमें से कौन-कौन सा देश इसमें है, तो पहले आप देख लीजिए इसकी स्थापना जो होती है 8 दिसंबर को होती है। कहाँ पे होती है? ढाका में होती है। ढाका में स्थापना होती है, लेकिन इसका हेडक्वार्टर जो है वो आपका काठमांडू नेपाल में है। तो ये भी आपको याद रखना, पूछा जाता है, कई बार पूछा गया है, काठमांडू नेपाल में इसका हेडक्वार्टर है। और सार्क के सदस्य देश की बात करें तो देखिए पाकिस्तान, इंडिया यानी अपना भारत, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव और अफगानिस्तान, ये सार्क के देश हैं। आपको एक बार फिर से देखना चाहिए, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव और अफगानिस्तान। मालदीव और अफगानिस्तान में लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, तो आपको याद रखना है। ऑप्शन ऐसा ही देगा और पूछेगा कि इनमें से सार्क का सदस्य देश कौन नहीं है, तो ये भी आपको याद रखना है। तो सदस्य नहीं है तो आप समझ गए कौन नहीं है, ईरान इसका सदस्य नहीं है। सही जवाब का ऑप्शन ए हो जाता है। निम्नलिखित में से किस नेता ने साइमन कमीशन का समर्थन किया था जो 1928 में भारत आया था? Lajpat Rai, Ambedkar, P R E Ramaswamy या दोनों? तो इसका सही जवाब होगा दोनों, B I and C. B R Ambedkar and Ramaswamy ने दोनों ने ही इसका समर्थन किया था, जबकि नेहरू जी जो थे, महात्मा गांधी थे, जिन्ना थे और मुस्लिम लीग, यहाँ तक कि कांग्रेस ने भी इसका विरोध किया था। एक और प्रश्न इससे पूछा जाता है कि भारत में साइमन कमीशन का विरोध क्यों हो रहा था, तो इसका सही जवाब है कि ये जो साइमन कमीशन था इसमें एक भी भारतीय सदस्य नहीं थे, भारतीयों को शामिल नहीं किया गया था, इसलिए नेहरू, जिन्ना सभी ने, गांधी जी ने इनका विरोध किया था और ये 1928 में भारत आया था। अब देखते हैं अगला, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? डब्ल्यू टी ओ, I am F, विश्व बैंक या अंकटाड? तो ये I M F international monetary fund द्वारा प्रकाशित किया जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक। IMF की बात करें तो इसमें अभी कुल 190 सदस्य हैं। आईएमएफ का हेडक्वार्टर कहाँ है ये भी पूछा जाता है, तो वॉशिंगटन डीसी में है, वॉशिंगटन डीसी में। और ये कहाँ स्थित है? ये आपका यूएसए में स्थित है। तो ये दोनों ही चीज़ें आपको याद रखना है। एक चीज़ और आपको याद रखना है कि 1944 में इसकी स्थापना होती है आईएमएफ की, उन्नीस सौ चौवालीस, उन्नीस सौ चौवालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस में, वह सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद। ठीक है, तो ये तीनों पॉइंट आपको याद रखना है। साथ ही वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक भी आईएमएफ निकालता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारतीय संविधान का उपराष्ट्रपति के पद के लिए शपथ का प्रतिज्ञान प्रदान करता है, यानी उपराष्ट्रपति अपना पद का शपथ किस अनुच्छेद से लेते हैं? 70, 75, 76 या 69। तो सही जवाब है अनुच्छेद 69 से राष्ट्रपति पद की शपथ लेते हैं। याद रखना है आपको, बच्चे से इसको दिमाग में रखना है। एक चीज़ और आपको याद याद पूछा जाता है कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे भारत के प्रथम उस उपराष्ट्रपति। तो ये भी आपको याद रखना है। अच्छा, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्मदिन के दिन 5 सितंबर को एक दिवस मनाया जाता है। वो कौन सा दिवस मनाया जाता है ये आपको कमेंट करके बताना है और ये काफ़ी आसान प्रश्न है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सार्वजनिक क्षेत्र का उद्यम महारत्न है? तो इसमें से महारत्न कंपनी कौन सी है? भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड यानी सेल। तो सही जवाब यही हो जाएगा, पहला ऑप्शन ही सही है। सेल एक महारत्न कंपनी है भारत में और 20 सबसे बड़े स्टील प्रोड्यूसर ऑफ वर्ल्ड में से एक हमारा सेल भी है। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है? चंडीगढ़, दादर नागर हवेली, लक्षद्वीप या अंडमान और निकोबार। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, अंडमान और निकोबार। 150 किलोमीटर वाइड जो है ये फैला हुआ है और ये 10 डिग्री चैनल या 10 डिग्री चैनल के पास है, 10 डिग्री चैनल के पास है। तो ये भी आपको याद रखना है। और अंडमान और निकोबार आइलैंड के बीच जो है 10 डिग्री चैनल से इसको सेपरेट किया गया, ठीक है, ये पूछा भी जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्राचीन भारत के किस स्थान को अवंतिका कहा जाता था? वैशाली, बुंदेलखंड, मालवा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा जो मालवा है उसे ही प्राचीन भारत में अवंतिका कहा जाता था और ये दूसरी शताब्दी सेकंड सेंचुरी की बात है। यहाँ पे बात करें तो मालवा में जो है आपका मौर्य, मौर्य साम्राज्य साथ ही साथ गुप्त साम्राज्य का राज था। मौर्य साम्राज्य, गुप्त साम्राज्य, अवंतिका या मालवा में इनका राज था। द्वितीय शताब्दी की बात है। सौगान वन कहाँ पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़ या आंध्र प्रदेश। ऐसे तो कई जगहों पे पाए जाते हैं लेकिन मध्य प्रदेश में काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं और इसका यूज टिम्बर के तौर पे बहुत ज़्यादा किया जाता है सौगान के पेड़ों का। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? बड़ा ही आसान प्रश्न है, 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। आपको याद रखना है कि 26 जनवरी के ठीक पहले मतदाता दिवस मनाया जाता है, यानी कि 25 जनवरी को मतदाता दिवस मनाया जाता है।
दिल्ली में के किस सुल्तान के शासनकाल में पुर्तगाली भारत आए थे? मोहम्मद शाह तुगलक, मुबारक शाह सैयद, बहलोल लोदी या सिकंदर लोदी। तो देखिए पुर्तगाली भारत आए थे तो पहला पुर्तगाली भारत आने वाला कौन था? वो था वास्को डिगामा। आपको पता भी होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वास्को डिगामा भारत आया था। और एक चीज़ पूछा जाता है कि वास्को डिगामा भारत कब आया था, तो ये चौदह सौ अंठानवे में आया था, केरल कालीकट द्वीप पे आया था। आपको दूसरा चीज़ याद रखना है कि ये जो है सिकंदर लोदी के दरबार में आया था वास्को डिगामा, और फिर इन्होंने बाद में गोवा पे कब्जा कर लिया था। और गोवा को उसके बाद उनके कब कब्जा किया था? 1510 में। 1510 में गोवा पे कब्जा करते हैं और उसके बाद 1961 में इसके गोवा को पुर्तगालियों से आज़ाद कराया जाता है, जबकि भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो चुका था, लेकिन गोवा आज़ाद नहीं हुआ था। तो ये सारे पॉइंट पूछे गए हैं। चौदह सौ अंठानवे वास्को डिगामा आता है, 1510 गोवा पर कब्जा, 1961 में आज़ादी होती है और उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत उससे पहले ही आज़ाद हो चुका था। शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार का पूछा गया है। तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश या कर्नाटक? सही जवाब हो जाएगा आपका कर्नाटक में ये हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है शिव समुद्र और शिव समुद्रम वाटरफॉल के पास स्थित है। महालवाड़ी व्यवस्था के अंतर्गत भूमि के राजस्व एकत्र करने और ईस्ट इंडिया कंपनी को इसका भुगतान करने का प्रभारी कौन था? ग्राम प्रधान, जमींदार, तालुकदार या तहसीलदार। तो देखिए ग्राम प्रधान जो था वो महालवाड़ी योजना के अंतर्गत जो है भुगतान करने का प्रधान था। महालवाड़ी योजना की बात करें तो इसकी शुरुआत किसने की थी पूछा जाता है, हॉल्ट मैकेंजी ने महालवाड़ी की शुरुआत की थी। अभी हाल ही में जो एनटीपीसी का प्रश्न आया था, एनटीपीसी का एग्जाम हुआ था, ग्रुप डी का भी एग्जाम हुआ था, उसमें भी ये प्रश्न पूछा गया था। एक चीज़ आपको और याद रखना है कि महालवाड़ी की शुरुआत 1822 एडी में होती है। महालवाड़ी की शुरुआत कहाँ पे होती है? तो पश्चिम बंगाल, अभी का जो पश्चिम बंगाल है उसमें महालवाड़ी की शुरुआत हॉल्ट मैकेंजी द्वारा किया जाता है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए चुनाव लड़ने के लिए एक उम्मीदवार की न्यूनतम और अधिकतम आयु सीमा क्या होनी चाहिए? काफ़ी आसान प्रश्न है। तो देखिए मिनिमम आयु सीमा जो है वो 35 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम कोई सीमा नहीं है। आपको एक और चीज़ याद रखना है कि राष्ट्रपति के साथ साथ जो राज्यपाल है उसकी उम्र की भी सीमा जो है वो भी 35 वर्ष होना चाहिए। वहीं अगर आप लोकसभा का चुनाव लड़ते हैं तो मिनिमम उम्र आपकी 25 साल होने चाहिए और अगर आप राज्यसभा का चुनाव लड़ते हैं तो आपका मिनिमम उम्र जो है वो 30 साल होनी चाहिए। तो ये सारे के सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। आपसे एक और अनुरोध है, आप इतना दूर तक आ गए हैं तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ ज़रूर जुड़ जाएं ताकि आपको इसी तरह की क्वालिटी वीडियो मिलती रहे।
कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव नाम एक विशेष अभियान को प्रारंभ किया गया था। देखिए करंट का प्रश्न है और पूछा गया है, तो 8 मार्च 2022 में कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव किया गया था। और इसमें क्या होता कि 11 से 14 साल की जो लड़कियां थीं उनके शिक्षा पे के लिए उनको इनरोल कराया गया था, जोर दिया गया था, स्कूल में उनकी भर्ती करवाई गई थी। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस वैश्विक अवकाश है जिसे कब मनाया जाता है पूछा जा रहा है, तो इसे 8 मार्च को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। अगला प्रश्न देख लेते हैं। राजा बिंबिसार राजवंश के शासक थे, किस राजवंश के शासक थे ये पूछा जा रहा है, तो हर्यक, मौर्य, शुंग या नंद। तो ये जो थे बिंबिसार वो हर्यक वंश के शासक थे, राजा बिंबिसार। अच्छा, एक चीज़ इसमें आपको ये भी समझना है कि बिंबिसार की हत्या उनके पुत्र अज्ञात शत्रु द्वारा की जाती है और उसके बाद अज्ञात शत्रु जो है वहाँ पे सिंहासन में बैठता है। एक और चीज़ आपको समझना है कि राजा बिंबिसार है और एक और राजा है बिंदुसार, तो आपको दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। जब बिंबिसार पूछा जाए तो ये हर्यक वंश का है, जबकि जो बिंदुसार है वो मौर्य वंश का है। चंद्रगुप्त मौर्य आते हैं, फिर बिंदुसार आता है और इसके बाद अशोक आता है। तो ये सारे के सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। सेरेना विलियम्स किस देश के टेनिस खिलाड़ी है? तो काफ़ी आसान प्रश्न है, ये अमेरिका की टेनिस खिलाड़ी हैं। और ये प्रश्न क्यों पूछा गया, क्योंकि सितंबर 2022 में जो है ये रिटायर होती हैं, तो काफ़ी पॉपुलर खिलाड़ी थी और सितंबर बाईस 2022 में रिटायर होती है, तो करंट का अच्छा प्रश्न है, आपको याद रखना है। कर सुधार सरकार की कराधान और सार्वजनिक व्यय नीतियों में सुधार से संबंधित है, जिन्हें सामूहिक रूप से इसकी के रूप में जाना जाता है। तो कर सुधार क्या है? तो ये सरकार की राजकोषीय नीति का हिस्सा है। तो आपको ये याद रखना है, सरकार की फिस्कल पॉलिसी जो है वो कर सुधार इसका हिस्सा है। इकोनॉमी का प्रश्न था। लिंगायतवाद को आमतौर पे कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो लिंगायतवाद आमतौर पे हिंदुओं को माना जाता है, क्योंकि लिंगायत है यानी ये जो है शिवलिंग की पूजा करते हैं, यानी शंकर महादेव की पूजा करते हैं, तो इसे लिंगायतवाद जो है हिंदू माना जाता है। स्लीनेक्स किन दो देशों के बीच दो द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास है, नाम से ही पता चल रहा है, स्लीनेक्स यानी श्रीलंका और भारत, ठीक है। तो स्लीनेक्स श्रीलंका और इंडिया के बीच, हाँ, श्रीलंका और भारत और श्रीलंका के बीच जो है ये अभ्यास है स्लीनेक्स। स्लीनेक्स से श्रीलंका, आईएन से इंडिया। तो आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ऑप्शन सी, ऑप्शन डी और ऑप्शन ए गलत जवाब होगा। वर्ष के में आंग्ल सिख युद्ध में सिखों को हराने के बाद अंग्रेजों ने पंजाब पर कब्जा कर लिया था। तो पूछा जा रहा है एंग्लो सिख युद्ध कब होता है। देखिए ऑप्शन कितना ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है। 1849 में एंग्लो सिख युद्ध होता है, जिसमें सिखों को हराने के बाद अंग्रेज जो है पंजाब पे कब्जा कर लेते हैं और उस समय कौन रहते हैं, लॉर्ड डलहौजी रहते हैं।
तो ये भी आपको याद रखना है, लॉर्ड डलहौजी के समय में होता है, 1849 में होता है। और लाहौर जो है पंजाब का उस समय हिस्सा था, तो उस पर कब्जा कर लिया जाता है। सैन फ्रांसिस्को खाड़ी क्षेत्र के आसपास एक जनसंख्या वाला क्षेत्र है, कौन कौन सा है? तो सैन फ्रांसिस्को है, सैन पाब्लो है और सुइसुन बे है, ये तीनों ही हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी सही जवाब हो जाएगा आपका, ये तीनों है। तो ये था आज का आखिरी प्रश्न। आपसे फिर मिलते हैं इसी तरह के अच्छे प्रीवियस ईयर प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए आप रिवीजन करते रहिए और वीडियो देखते रहिए। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।